उतर दे दूँगा, पूछे, अब शीर अबेज़ अधरी अज्यक जी, आपने सराब बंदी जैसे महत्पूर प्रस्ट में को हमको पूछने का उतर गया, इसके लिए आपको बहुत आभारी हूँ, अभी हमसे पूर भी स्वामी जी बोल ले तो से मानी मंत्री जो आप दे रह हैं, उनकी जमीने बिग जा रही है, चलिए मानी मंत्री जी ने बताया कि अगर सराब नहीं बेचेंगे तो हनाभाव हो जाएगा, हमें आप से पहन कूछना चाहते हैं, मानी अधर जी आपके माधिन से कहना चाहते हैं, कि आप भी के अंसार गुजरात एक डेवलब इस्ट हमने आप मंत्री जी बाद भी सुना, कि 21 साल से कम उमिर के बच्चों को सराब पीने पर और बेचने पर रोक लगी हुई है, हमें आप के बताना चाहते हैं, बहुत दूर जाने क्या हो सकता नहीं है, इसी राज़भानी में ही, यहां से 6-7 किलोमेटर दूर गाएक समिट व पढ़ी रहते हैं, नालीम पढ़ी रहते हैं, हम वहां के पुलिस उधन्यवाद देना चाहते हैं, बैचारी कम राद बारा बज़े, एक बज़े दोजे तक उठा करते हैं, सब को सबके घर तक पहुचाती है, ऐसी अनेती की स्थितिया पहली हुई है, सिर्फ सराब क्योज कुछ दिखाई नहीं पढ़ा है कि इस तरीके से बच्चों को सराब फरोसी जारी है और बेची जारी हुआ पर, हम आपके माध्यम से माननी मंत्री जी से कहना चाहेंगे, हमारे दो अनपूरक है, और दोनों के जवाब देते हैं, एक ही बारे को कि समय कम है, क्या सरकार 21 साल सक्का मायो के बच्चों को सराब देने वालों पर कानूनी कारवाई कराएगी, और दूसरा प्रशन है कि सरकार 21 साल सक्कम ओमर के बच्चों के सराब बेचने पर, जो मानीटरिंग की बेऊस्था है, उस CCTV कैमरे की फुटच को मंगाईए, सिर्फ एक ही जगा हमने उदार द के लोगों को कम से कम अब चिंता हुई है, निए तो जब इनकी सरकार प्रदेश में थी, अरे जवाब सुन दिए, जवाब सुने वी,art si, एक के सरकार प्रदेश में थी, तो पूरे प्रदेश को शराब माफियाों ने जगल रखा था और उस वक्त जिस तरीके की घटनाएं उत्तर प्रदेश में हुई और यहां तक कि मैं यह कहना चाहता हूँ कि जब इनकी सरकार प्रदेश में थी तो जो पॉलिसी एक साइस की बनती थी और यह लोग उस पॉलिसी को बनाते थे और पूरा प्रदेश उस वक्त जो मौते हुई वो इनके कारण और इनकी पॉलिसी के कारण हुआ जो प्रश्म मेरे सामने आया है मैं उस पे जवाब देना चाहता हूँ जो आपने पूछा है वो भी बता दूँगा मैं इन्होंने कहा कि कितनी मौतों को कैसे रोका जाएगा मैं आज आपके माध्यम से इस माननिय सदन को जो उत्तर प्रदेश के 25 करोड लोगों का प्रतिनिधित्व करता है को बताना चाहता हूँ कि 2022 में जब अधर्णिय योगी जी की दूसरी सरकार उत्तर प्रदेश में बनी आज पौने दो वर्ष हो चुके हैं सरकार को बने हुए 25 करोड की जन संख्या में एक भी मौत उत्तर प्रदेश में कच्ची और नकली शराफिजां नहीं हुई एक भी मौत नहीं हुई जवाब अरे जवाब सुनदो जवाब सुनदो जिस तरीके से आवतारी विभाग ने परवरतन की कारवायों को किया है माफियाओं को बंद करने का काम किया है और आज मैं ये कह सकता हूं सदन में खड़े होके कि साथ प्रतिशत माफियाओं की कमर तोड़ने का अगर किसी ने काम किया है तो हमारी सरकार में करने का काम उस्तरफ़ेशन आपने दो अनपूरक प्रश्न किये एक तो 21 वर्ष की आयू से जो आप कहते हैं कि जो नौजवान है अगर उनको शराप परोसी जाएगी तो उत्पे क्या करवाई होगी मैंने अपने पहले जो स्वामी जी ने प्रशन किया था मैंने उसमें जवाब में आपको पहले ही बता दिया है कि हमारे अधिनियम में धारा 22 और 23 में प्रविधानित है और अगर कोई इसका उलंगन करेगा तो उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी उसका लाइसेंस भी कैंसिल किया जाएगा और उसको उसको पनल्टी भी लगेगी दूसरा चीज आपने सीसी फुटेज कैमरे की बात करी तो हमारे हर दुकानों में सीसी टीवी कैमरे लगे हुए हैं और अगर हमें कहीं से भी कोई शिकायत आती है पहली बात तो ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि हमारी परवर्तन की टीमें लगातार भूती रहती हैं लेकिन अग अगर ऐसा होता है उस कैमरे के जो प्रदेश तीवी कैमरे हैं अगर कोई पकड़ में आता है तो उसके खिलाफ कड़ी कारवाई विभाग करता है अभी तक ऐसी कोई घटना प्रदेश में नहीं हुई है अबे जी एक दिन कोई डेलीगेशन भेज़ दीजी किसी भी दिन सनिवार को या सुत्रवार को डेलीगेशन भेज़ दीजिए और वो बिदान सबासे और जाकर करके बेख लेक वहां कितनी उमर के बच्चों को फराप परुसी जा रही है पिलाई जा रही है तिर्फ एक ही